नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study home पर। दोस्तों NCERT history कक्षा बारह का पाठ सात है, एक साम्राज्य की राजधानी विजयनगर। दोस्तों, इस वीडियो में हम बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तरों को डिस्कस करेंगे, जो कि किसी भी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं प्रश्न एक से। प्रश्न एक है, हम्पी नगर किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो ये तुंगभद्रा नदी के किनारे हम्पी नगर बसा हुआ है। पंपा किस देवी का नाम है? देवी पंपा पार्वती का नाम है। कॉलिन मैकेंजी कौन था? उसका भारतीय इतिहास में योगदान बताओ। इसका उत्तर है, Colin Mackenzie East India Company में काम करते थे। सत्रह सौ चौवन ईस्वी में मैकोलिन मैकेंजी का जन्म हुआ था। कॉलिन मैकेंजी एक अभियंता, सर्वेक्षक तथा मानचित्रकार के रूप में प्रसिद्धि हासिल की थी। 1815 ईस्वी में उन्हें भारत का सर्व पहला सर्वेयर जनरल बनाया गया और 1821 में उनकी मृत्यु तक वे इस पद पर बने रहे। भारत के अतीत को बेहतर ढंग से समझने के लिए और उपनिवेश के प्रशासन को आसान बनाने के लिए उन्होंने इतिहास से संबंधित स्थानीय परंपराओं का संकलन तथा ऐतिहासिक स्थलों का सर्वेक्षण करना आरंभ किया। प्रश्न चार है, हम्पी के मंदिरों की विशेषताओं का वर्णन करें। इसका उत्तर है, हम्पी के मंदिर अत्यंत अलंकृत स्तंभयुक्त मंडप थे। विशिष्ट अभिलक्षणों में मंडप तथा लंबे स्तंभों वाले गलियारे को अक्सर मंदिर परिसर में स्थित देवस्थलों के चारों ओर बने थे, सम्मिलित हैं। विट्ठल और हजारा राम मंदिर यहाँ प्रमुख है। विजयनगर की जल आवश्यकताओं को किस प्रकार पूरा किया जाता था? इसका उत्तर है, तुंगभद्रा द्वारा निर्मित एक प्राकृतिक कुंड है। यह नदी उत्तर में उत्तर पूर्व दिशा में बहती है। आसपास की पहाड़ियों से कई जलधाराएँ आकर नदी में मिलती हैं। लगभग सभी धाराओं पर बाँध बनाकर अलग अलग हौज बनाए गए थे। शुष्क क्षेत्र होने के कारण पानी के संचय और इससे शहर तक ले जाने के लिए व्यापक प्रबंध करना आवश्यक है। सबसे महत्वपूर्ण हौज का निर्माण प्रारंभिक शताब्दी के आरंभिक वर्षों में हुआ, जिसे कलपुरम जलाशय कहा जाता है। अगला प्रश्न है, शहर के किलेबंद क्षेत्र में कृषि क्षेत्र को रखने के आपके विचार में क्या फ़ायदे और नुकसान थे?
तो इसका उत्तर है, विजयनगर शहर के किलेबंद क्षेत्र में कृषि क्षेत्र को चार दीवारी के अंदर रखने से हमारे विचार से अनेक लाभ और हानियाँ थीं, जिनका विवरण इस प्रकार है। कृषि क्षेत्र में खेतों के आसपास सामान्यतः साधारण जनता और किसान रहते थे। बागों और खेतों की रखवाली करना आसान था। प्राय मध्यकालीन घेराबंदी का मुख्य उद्देश्य प्रतिपक्ष को खाद्य सामग्री से वंचित कर जल्दी से जल्दी आत्मसमर्पण के लिए तैयार करना होता था। युद्ध काल में शत्रुओं द्वारा घेराबंदी कई महीनों तक जारी रखी जाती थी, यहाँ तक कि वर्षों तक चल सकती थी। आमतौर पर शासक ऐसी परिस्थितियों से निपटने के लिए किलेबंद क्षेत्रों के भीतर ही विशाल अन्नागारों का निर्माण करवाते थे। विजयनगर के शासकों ने पूरे कृषि भूभाग को बचाने के लिए एक अधिक महँगी और व्यापक नीति को अपनाया। किलाबंद खेती योग्य भूमि को चार दीवारी के अंदर रखने से नुकसान यह था कि प्राय बाहर रहने वाले किसानों को आने जाने में द्वारपालों से इजाज़त लेनी होती थी। साथ ही शत्रु द्वारा घेराबंदी होने पर बाहर से कृषि के लिए आवश्यक ज़रूरत पड़ने पर बीज, उर्वरक, यंत्र आदि बाजार बाहर के बाजारों से लाना प्राय कठिन था। यदि शत्रु पक्ष के द्वारा काटी गई फ़सल को आग लगाकर जला दिया जाता तो आर्थिक हानि बहुत व्यापक हो सकती थी। अगला प्रश्न है, आपके विचार में महानवमी डिब्बा से संबद्ध अनुष्ठानों का क्या महत्व था? हमारे विचार में महानवमी डिब्बा से संबद्ध अनुष्ठानों का व्यापक महत्व था। विजयनगर शहर के सबसे ऊँचे स्थानों पर महानवमी डिब्बा नामक विशाल मंच होता था। इनकी, इसकी संरचना से जुड़े अनुष्ठान संभवतः सितंबर तथा अक्टूबर के शरद मासों में मनाए जाने वाले दस दिन के हिंदू त्यौहार, जैसे दशहरा उत्तर भारत में और दुर्गा पूजा पश्चिम बंगाल में तथा नवरात्रि या महानवमी प्रायद्वीपीय भारत में नामों से जाना जाता है, के महानवमी के अवसर पर निष्पादित किए जाते थे। इस अवसर पर विजयनगर शासक अपने रुतबे, ताकत और अधिराज्य का प्रदर्शन करते थे। इस अवसर पर होने वाले धर्मानुष्ठानों में मूर्ति की पूजा, राज्य के अश्व की पूजा तथा भैंसों और अन्य जानवरों की बलि सम्मिलित थी। नृत्य, कुश्ती प्रतिस्पर्धा तथा साज लगे घोड़ों, हाथियों तथा रथों और सैनिकों की शोभा यात्रा और साथ ही प्रमुख नायकों और अधीनस्थ राजाओं द्वारा राजाओं द्वारा राजा और उनके अतिथियों को दी जाने वाली औपचारिक भेंट इस अवसर के प्रमुख आकर्षण थे। और त्यौहार के अंतिम दिन राजा अपनी तथा अपने नायकों की सेना का खुले मैदान में आयोजित भव्य समारोह में निरीक्षण करता था। इस अवसर पर नायक राजा के लिए बड़ी मात्रा में भेंट तथा साथ ही नियत कर भी लाते थे। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य के विभिन्न विवरणों से आप विजयनगर के सामान्य लोगों के जीवन की क्या छवि पाते हैं? तो इसका निष्कर्ष निकलता है, सामान्य लोगों के बारे में बहुत ज़्यादा विवरण प्राप्त नहीं होते हैं, क्योंकि सामान्य लोगों के आवासों जो अब अस्तित्व में प्राप्त नहीं हुए हैं। तो क्षेत्र सर्वेक्षण इंगित करते हैं कि इस पूरे क्षेत्र में बहुत से पूजा स्थल और छोटे मंदिर थे, जो विविध प्रकार के संप्रदायों के प्रचलन की ओर संकेत करते हैं। विजयनगर साम्राज्य में साधारण लोग विभिन्न संप्रदायों जैसे हिंदू, शैव, वैष्णव, जैन, बौद्ध और इस्लाम के अनुयायी रहते थे। वह विभिन्न भाषाओं जैसे कन्नड़, तमिल, तेलुगु, संस्कृत आदि का प्रयोग करते थे। सामान्य लोगों में कुछ छोटे व्यापारी और कुछ सौदागर भी थे जो गाँवों, कस्बों और छोटे शहरों में रहते थे। इनमें कुछ व्यापारी बंदरगाह शहरों में भी रहते थे। स्थानीय वस्तुओं जैसे मसाले, मोती, चंदन आदि के साथ साथ कुछ व्यापारी घोड़े और हाथियों का व्यापार भी करते थे। किसान, श्रमिक, दास आदि को भी साधारण लोगों में शामिल किया जाता था। साम्राज्य में कुछ सामान्य ब्राह्मण, व्यापारी और दास दासियाँ भी थे। साधारण लोग कृषि कार्यों के साथ साथ विभिन्न प्रकार के तथाकथित छोटे समझे जाने वाले कार्य भी किया करते थे। अगला प्रश्न है, विजयनगर साम्राज्य के उत्थान में अमर नायक प्रणाली के महत्व का मूल्यांकन कीजिए। इस सैनिक प्रणाली का विजयनगर साम्राज्य के उत्थान में महत्वपूर्ण योगदान था, जिसका मूल्यांकन निम्नलिखित बिंदुओं में दिखाया गया है। नंबर एक, अमर नायक प्रणाली विजयनगर साम्राज्य की एक प्रमुख राजनीतिक खोज थी। ऐसा प्रतीत होता है कि इस प्रणाली के कई तत्व दिल्ली सल्तनत की इक्ता प्रणाली से लिए गए थे। अमर नायक सैनिक कमांडर थे, जिन्हें राय द्वारा शासन के लिए राज्य क्षेत्र दिए जाते थे। वे किसानों, शिल्पकर्मियों तथा व्यापारियों से भू राजस्व तथा अन्य कर वसूल करते थे। राजस्व का कुछ भाग मंदिरों तथा सिंचाई के साधनों के रखरखाव के लिए भी खर्च किया जाता था। अमर नायकों के दल आवश्यकता के समय विजयनगर के शासकों को भी एक प्रभावी सैनिक सहायता प्रदान करते थे। अमर नायक राजस्व का कुछ भाग व्यक्तिगत उपयोग तथा घोड़ों और हाथियों के निर्धारित दल के रखरखाव के लिए अपने पास रख लेते थे। ये दल विजयनगर शासकों को एक प्रभावी सैनिक शक्ति प्रदान करने में सहायक होते थे, जिसकी मदद से उन्होंने पूरे दक्षिणी प्रायद्वीप को अपने नियंत्रण में किया। अमर नायक राजा को एक वर्ष में एक बार भेंट भेजा करते थे और अपनी स्वामी भक्ति प्रकट करने के लिए राजकीय दरबार में उपहारों के साथ स्वयं उपस्थित हुआ करते थे। ये अमर नायक राजा के नियंत्रण में रहते थे। राजा कभी कभी उन्हें एक से दूसरे स्थान पर स्थानांतरित कर उन पर अपना नियंत्रण दर्शाते थे। सत्रहवीं शताब्दी में इनमें से कई नायकों ने अपने स्वतंत्र राज्य स्थापित कर लिए। अब अनुच्छेद आधारित प्रश्न, कॉलिन मैकेंजी। सत्रह सौ चौवन ईस्वी में जन्मे कॉलिन मैकेंजी एक अभियंता, सर्वेक्षक तथा मानचित्रकार के रूप में प्रसिद्धि हासिल की। 1815 ईस्वी में उन्हें भारत का पहला सर्वेयर जनरल बनाया गया और 1821 में उनकी मृत्यु तक वे इस पद पर बने रहे। भारत के अतीत को बेहतर ढंग से समझने के लिए और उपनिवेश के प्रशासन को आसान बनाने के लिए उन्होंने इतिहास से संबंधित स्थानीय परंपराओं का संकलन तथा ऐतिहासिक स्थलों का सर्वेक्षण करना आरंभ किया। वे कहते हैं कि ब्रिटिश प्रशासन के सुप्रभाव में आने से पहले दक्षिण भारत खराब प्रबंधन की दुर्गति से लंबे समय तक जूझता रहा। विजयनगर के अध्ययन से मैकेंजी को विश्वास हो गया कि कंपनी स्थानीय लोगों के अलग अलग कबीलों को, जो इस समय भी जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा थे, को अब भी प्रभावित करने वाले इनमें से कई संस्थाओं, कानूनों तथा रीति रिवाजों के विषय में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ हासिल कर सकते थे। तो इसमें प्रश्न एक है, कॉलिन मैकेंजी कौन था, जिसके बारे में हम पढ़ चुके हैं। कॉलिन मैकेंजी ने किस प्राचीन शहर की खोज की? उसने हम्पी की खोज की और उन्होंने सर्वेक्षण क्यों प्रारंभ किया? भारत के अतीत को बेहतर ढंग से समझने के लिए और उपनिवेश के प्रशासन को आसान बनाने के लिए उन्होंने इतिहास से संबंधित स्थानीय परंपराओं का संकलन तथा ऐतिहासिक स्थलों का सर्वेक्षण करना आरंभ किया। कॉलिन मैकेंजी ने अपना कार्य किन चरणों में पूरा किया? सर्वप्रथम उन्होंने मानचित्र तैयार किए, विरूपाक्ष मंदिर एवं पंपा देवी के पुजारियों से जानकारियाँ इकट्ठी की। उन्होंने स्थानीय परंपराओं, कानूनों तथा रीति रिवाजों के विषय में बहुत महत्वपूर्ण जानकारियाँ हासिल की। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें तथा साथ ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।